गाइस, सभी ट्रेडर का सपना होता है कि मार्केट में ऐसी कोई स्ट्रेटजी मिल जाए जिसमें ज़ीरो लॉस हो। zero Loss strategy इसी को ध्यान में रखकर बनाई गई है। तीन इंडिकेटर का इसमें यूज़ करेंगे। अब देखो, तीन इंडिके-, इंडिकेटर मार्केट में बहुत है, लेकिन इंडिकेटर का सही से आपको यूज़ करना आना चाहिए और सही इंडिकेटर यूज़ करना आना चाहिए। इंडिकेटर का काम क्या होता है, वो इंडिकेट कर देता है कि मार्केट अप साइड जाएगी या डाउन साइड जाएगी। लेकिन अगर आप सही इंडिकेटर का सही जगह इस्तेमाल करेंगे तो आप मार्केट से अच्छा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। आज की स्ट्रेटजी में तीन इंडिकेटर लगाएंगे, तीनों इंडिकेटर आपको बताऊंगा, प्रॉपर सेटिंग बताऊंगा, तो कंप्लीट वीडियो को ध्यान से देखना। आधी वीडियो देखोगे और कॉपी और पेन लेकर प्लीज़ इस वीडियो में हम बता रहे हैं आपको, कॉपी और पेन लेकर प्लीज़ बैठिएगा, क्योंकि अपन जो भी चीज़ें डिस्कस करेंगे उसको आपको ध्यान से समझने के साथ साथ लिखना भी है ताकि आप भूल ना पाएँ। और उसको बैक टेस्ट करना है, फिर फ्रंट टेस्ट करना है, टारगेट कितना रखना है, एसएल कितना रखना है, कहाँ पर एंट्री कहाँ पर एग्जिट होगा, बड़े बड़े आपको इसमें प्रॉफिट मिलेंगे। ठीक है, टाइम फ्रेम आप इसमें कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, एक मिनट पे, पाँच मिनट पे, तीन मिनट पे, पंद्रह मिनट पे, जिस पर चाहे। ठीक है, ये स्ट्रेटजी आप banknifty में, निफ्टी में, स्टॉक में कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी है और बहुत ही मतलब गजब की आप कह सकते हैं स्ट्रेटजी। अभी आप देखेंगे जब लाइव टेस्ट रिजल्ट देखेंगे तो आप कहेंगे पहले क्यों नहीं पता था हमें, ये वीडियो हमें पहले क्यों नहीं मिली। तो आपको ये वीडियो अब मिली है तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को देखिए, ठीक है, और लास्ट तक समझते चलिए एक एक पॉइंट। ठीक है, ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट हमने ओपन किया हुआ है, आप देख रहे हैं पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। banknifty में इसको हम टेस्ट करके आपको दिखाएंगे। ठीक है, अब देखो क्या करना है, बिल्कुल सिंपल स्ट्रेटजी है, आपको बता दिया। यहाँ इंडिकेटर पर आपको चले जाना है, यहाँ इंडिकेटर का सेक्शन आपको मिलता है। ठीक है, ट्रेडिंग व्यू पर, तो इंडिकेटर पर टच कर देना है और यहाँ पर लिख लेना है ema। ठीक है, तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, इस पर आपको टच कर देना है। तो ये एक बार आपका लग जाएगा। यहाँ पर देखो एक बार ये लग चुका है। ठीक है, लेकिन आपको फिर से ये डबल आपको चाहिए, फिर से यहाँ पर लिखना है ema और इसको फिर से एक बार लगा लेंगे। अब ये डबल हमने ema लगा लिया है, इसकी सेटिंग अभी बताता हूँ। देखो कंप्लीट आप समझोगे नहीं तो फिर चीज़ें आपको समझ में आएंगी नहीं। और यहाँ पर तीन इंडिकेटर हमने आपको बताए, तीनों इंडिकेटर आपको लगाने हैं। उसके बाद कैसे ट्रेड करना है, एग्जिट, एसएल और प्रॉफिट, सारा कुछ आपके सामने आपको समझाएंगे। इंडिकेटर देखो, क्योंकि इंडिकेटर मार्केट में आपको समझ में नहीं आता। इंडिकेटर देखो क्या करता है, इंडिकेटर आपको दिखाता हूँ यहाँ लाइव मार्केट में अगर आप देखना चाहे। लाइव मार्केट में देखो जब इंडिकेटर चल रहा होता है ना तो दिक्कत सबसे बड़ी यही होती है कि आपको लाइन यहाँ देखो, अब यहाँ कुछ समझ में आ रहा है, कुछ नहीं समझ में आ रहा है। और यहाँ जब ये मार्केट बन जाएगी, ठीक है, ये आपका बन जाएगा जब ये ट्रेड, तब आपको समझ में आएगा अरे यहाँ तो बाय करना था। तो अभी तो नहीं समझ में आ रहा, अभी कंफ्यूज हो आप, तो अभी क्या करना है, मतलब आप पहले से समझ पाए। इंडिकेटर इंडिकेट तो करता है, लेकिन उसकी सेटिंग के साथ में और अलग अदर कंफर्मेशन से, क्योंकि सिंगल इंडिकेटर आपको इंडिकेट कर देगा, लेकिन कंफर्मेशन के लिए आपको और इंडिकेटर की ज़रूरत पड़ेगी ताकि आप पहले एंट्री ले पाएँ, समझ पाएँ कि कहाँ पर एंट्री लेनी है। क्योंकि इसमें तो बनने के बाद ये आपको अच्छा अच्छा दिख रहा है कि यहाँ पर बाय कर लेते, यहाँ पर सेल कर देते, लेकिन ये लाइव मार्केट में नहीं समझ आता, ठीक है। तो लाइव मार्केट में भी समझ में आएगा अगर आप इसमें दो इंडिकेटर और ऐड करोगे और उसको अगर कंप्लीट अच्छे से सेटिंग के साथ यूज़ करोगे तो, ठीक है। देखो क्या करना है, थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं। अब यहाँ दो इंडिकेटर लगा दिए ईएमए की। ईएमए की सेटिंग पहले समझ लो, फिर तीसरे इंडिकेटर की तरफ चलते हैं। तीसरा इंडिकेटर चलिए बता ही देते हैं। तीसरा इंडिकेटर आपको लगाना है, यहाँ पर लिखना है सुपर, ठीक है, अब सुपर ट्रेंड, सुपर ट्रेंड लिख दिया। अब सुपर ट्रेंड इंडिकेटर आपने बहुत सुना होगा, लेकिन आपको ये वाला इंडिकेटर नहीं लेना है, ना तो ये वाला लेना है, ठीक है, आपको ये वाला इंडिकेटर लेना है सुपर ट्रेंड में। यहाँ पर देख लो ध्यान से, ये वाला इंडिकेटर आपको सुपर ट्रेंड में लेना है, ठीक है। ध्यान से, इसीलिए कह रहा हूँ वीडियो को ध्यान से देखिए और कॉपी और पेन लेकर, प्लीज़ कॉपी और पेन लेकर लिखते रहिए, नोट करते रहिए, जो जो पॉइंट बता रहे हैं कॉपी और पेन लेकर बैठिएगा, ठीक है। पेन और कॉपी में नोट कर लीजिए, नोट्स ज़रूर बनाइए, नोट्स नहीं बनाओगे तो भूल जाओगे, फिर बाद में मार्केट में चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, बैक टेस्ट करते हुए, प्रैक्टिस करते हुए कभी समझ नहीं पाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। तो कंफ्यूज ना होना पड़े इसलिए प्लीज़ एक बार लिख लीजिए। देखो ठीक है, अब यहाँ पर सुपर ट्रेंड वाला ये वाला हमने ये, ये भी इंडिकेटर लगा दिया, ठीक है, ये लीजिए, ये सुपर ट्रेंड लग चुका है। अब यहाँ आपको अभी समझ में आ रहा है ये सेल दे रहा है, बाय दे रहा है, लेकिन लाइव मार्केट में अब यहाँ पर मार्केट है, देखो इंडिकेटर में क्या कमी होती है, ये आपने देखा होगा। अब यहाँ पर है मार्केट, ठीक है, अब यहाँ पर वैसे देखा जाए तो ये कैंडल बनी हुई है, ठीक है, और ये बेरिश सिग्नल आ रहा है, लेकिन यहाँ इंडिकेटर कुछ कह रहा है नहीं। जब मार्केट यहाँ पर यहाँ गिर जाएगी, यहाँ तक आ जाएगी कहीं, तब यहाँ पर सेल सिग्नल जनरेट होगा। अब बताओ क्या करेंगे इस सेल सिग्नल का, जब मार्केट यहाँ पर ऑलरेडी 250 पॉइंट गिर चुकी है, फिर ये ट्रेंड जो सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर है फिर सेल सिग्नल देगा, जब यहाँ पर चली जाएगी फिर बाय सिग्नल यहाँ पर बनेगा, तो क्या ही करेंगे, इंडिकेटर का क्या फ़ायदा होगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं होगा आपके साथ, ऐसा होता है मतलब मार्केट में इंडिकेटर की हकीकत तो यही है, लेकिन उसको सेट किया जाता है, ठीक है, उसको सेटिंग अभी बताते हैं, अगर सेटिंग ठीक से कर लोगे तो आपको सही जगह एंट्री मिलेगी। कंप्लीट समझाते हैं आपको। तीन इंडिकेटर बता दिए, तीनों इंडिकेटर आप समझ गए, ठीक है। अब अगर जिसको जल्दबाजी है इंडिकेटर पता लग गए और कह रहा है कि हाँ बस ठीक है हम समझ गए, इंडिकेटर का यूज़ करके ट्रेड कर लेंगे, तो फिर कोई मतलब उनका फ़ायदा नहीं है। इसलिए गाइज अगर आप यहाँ तक रुके हो तो वीडियो को ध्यान से देखो, जिसको जल्दबाजी है वो प्लीज़ ना देखे वीडियो, लेकिन जो देख रहा है वो अच्छे से देखे, ध्यान से समझे, क्योंकि अगर सीखोगे नहीं, समझोगे नहीं तो फिर नुकसान हो जाएगा। तो अधूरी नॉलेज लेकर प्लीज़ मत जाइएगा, वीडियो को ध्यान से देखिए। अच्छा, एक रिक्वेस्ट, एक गुजारिश कर देता हूँ आपसे, टेलीग्राम पर हम नहीं हैं, टेलीग्राम पर हमें ढूंढने की कोशिश मत कीजिए। अगर टेलीग्राम से जुड़ना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है टेलीग्राम ग्रुप का, सिर्फ उसी से जुड़िए, क्योंकि फेक ग्रुप फेक चैनल हमारे नाम से बहुत से हैं, तो आपका पैसा बचे, आप किसी फेक टेलीग्राम ग्रुप में ना जुड़ जाएं, इसलिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, तो सिर्फ उसी से जुड़ना है आपको, ठीक है। तो आप फेक चैनल और फेक टेलीग्राम ग्रुप से बच के रहिए प्लीज़। और हम कोई भी पैसा नहीं लेते, जो भी इन्फॉर्मेशन है फ्री में अवेलेबल है, सारी की सारी यूट्यूब के थ्रू, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन है। आप देखिए यहाँ पर क्या करना है, सेटिंग कर देते हैं फटाफट और कैंडल थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ, आपको क्लियर कट दिखाई दे। अच्छा, स्क्रीन ब्लैक कर दूँ क्या या वाइट ठीक है, एक मिनट देखते हैं, आप बताइए। चलिए देखता हूँ ब्लैक करके, स्क्रीन इसकी ब्लैक कर दूँ तो कैसी लगेगी? ठीक लग रही है, ब्लैक स्क्रीन भी ठीक लग रही है। ब्लैक, चलिए वाइट ही रखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप कमेंट में बताइएगा अगर आपको ब्लैक में ज़्यादा बेहतर समझ आ, समझ में आ रहा है या वाइट में, ठीक है। जैसा आप कहेंगे फिर अगले आगे से ध्यान रखेंगे, उसी तरीके से यूज़ करेंगे। फ़िलहाल वाइट यूज़ कर लेते हैं। देखो यहाँ ema पर आ जाना है, पहले पहला वाला ema है, ठीक है। यहाँ ema पर आपको टच करना है, इसकी सेटिंग पर, ये सेटिंग का बटन है, यहाँ टच किया और यहाँ पर जो नाइन लिखा हुआ है इसको आप एट कर देंगे। एट लिखकर आप इसको ओके कर देंगे, ठीक है। एट लिखकर आपको ओके कर देना है और फिर से यहाँ पर टच करना है, ठीक है, यहाँ पर टच करना है है और आठ लिखा था ना, अब ये स्टाइल पर जाएंगे और यहाँ पर जो ब्लू कलर की लाइन है यहाँ पर टच करेंगे लाइन पर, और इसकी ये जो साइज़ है थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, दो नंबर वाला कर लेते हैं ताकि अच्छे से समझ में आए। और कलर इसका जो है येलो कर देते हैं, ठीक है। येलो कलर कर दिया हमने आठ EMA का, ध्यान रखिए आठ EMA का कलर येलो कर दिया है। आप अपने हिसाब से कलर कोई सा भी कर सकते हैं, कलर की कोई इसमें बाउंडेशन नहीं है। कलर इसलिए कर दिया है ताकि चीज़ें मतलब क्लियर कट हमें दिखती रहे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर दूसरे EMA पर जाते हैं और यहाँ सेटिंग पर जाते हैं और इसका कलर जो है ब्लैक कर लेते हैं, ठीक है। ब्लैक कर लिया और यहाँ पर इसको कर लेते हैं ये तीसरे नंबर की लाइन और इसको कर देते हैं कट, ठीक है, ओके कर दिया। अब ये देखिए इक्कीस EMA जो 21 हमने जिसमें सेट किया है, इसमें नहीं सेट किया। देखिए दूसरे EMA में आपको यहाँ इनपुट में 21 भरना है, एक में 8 भरना है, ध्यान रखो, और दूसरे में 21 भरना है और ओके कर देना है, ठीक है। तो ये देखिए जो 21 वाला है, 21 EMA की लाइन है, वो लाइन हमने अपना ये ब्लैक कलर में रखी है, ठीक है, 21 EMA की, और 8 EMA वाली जो लाइन है वो है अपना येलो कलर में। उसके बाद सुपर ट्रेंड की सेटिंग करते हैं, ठीक है, सुपर ट्रेंड की सेटिंग करते हैं। सुपर ट्रेंड पर यहाँ पर टच कर दिया। सुपर ट्रेंड पर टच करने के बाद देखिए ये इस तरीके से है, इसको ऐसे ही रहने देंगे हम, ठीक है, इसको यहाँ पर नहीं छेड़ना। उसके बाद यहाँ इनपुट पर जाते हैं और इनपुट पर यहाँ दस लिखा हुआ है तो दस ही रहने देंगे। अगर चेंज कर लेना, अगर आपके यहाँ पर दस ना हो ना तो यहाँ पर आप चेंज कर लेना, यहाँ दस कर देना, यहाँ इसी तरीके से यहाँ थ्री ही रहेगा, ठीक है। ये इस तरीके की सेटिंग रहेगी, देख लीजिए, नोट कर लीजिए। अगर आपके उसमें कुछ और आ रहा हो तो चेंज कर लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, बस इसको ओके कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर ठीक है, फिलहाल ओके कर देते हैं या कैंसिल कर देते हैं। और यहाँ पर ये ओके करने के बाद ये हमारा सेटअप तैयार हो चुका है। अब क्या करना है, अब ध्यान से समझिए, बाय और सेल सारी चीज़ें आपको कंप्लीट समझनी है और कहाँ पर बाय करना है, कहाँ पर सेल करना है। अब यहाँ से अगर आप देखोगे मार्केट में तो यहाँ पर आपको अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको दिखाते हैं अभी बैक चलकर आपको कहाँ पर बाय करना है। बाय करने के लिए देखो गाइज क्या होगा, सुपर ट्रेंड आपको इंडिकेट करेगा, लेकिन सुपर ट्रेंड के इंडिकेशन पर आपको तुरंत बाय नहीं करना है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर ये देखिए सुपर ट्रेंड ने यहाँ पर आपको इंडिकेट किया है बाय करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर देखो सबसे पहली एंट्री कैंडलस्टिक देती है। अगर आपको कैंडलस्टिक की नॉलेज नहीं है तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपको कैंडलस्टिक वाली वीडियो चाहिए तो हम आपके लिए वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो दे, दे देंगे एक कैंडलस्टिक पैटर्न की, उसको देख लीजिएगा तो आप उससे भी अच्छा ट्रेड कर सकते हैं। किसी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ कैंडल देखकर आप ट्रेड कर पाएंगे। फिलहाल ये इंडिकेटर वाली स्ट्रेटजी समझिए। ये बाय सिग्नल मिल गया। बाय सिग्नल मिलने के बाद आप कहाँ पर बाय करेंगे, ठीक है। यहाँ पर पहले देखिए कोई कैंडल यहाँ पर ऊपर की तरफ क्लोज होनी चाहिए। और यहाँ पर सबसे ज़रूरी चीज़ जो ध्यान रखनी है वो ये जो इक्कीस ई एम ए की लाइन है, इक्कीस ई एम ए ब्लैक कलर में है, ठीक है, हमने आपको बता दिया। और ये आठ ई एम ए की येलो कलर में है, पीली वाली लाइन। तो ब्लैक लाइन के ऊपर होनी चाहिए पीली लाइन, यानी समझ लीजिए इक्कीस ई एम ए लिख, लिखा हुआ है ना, इक्कीस ई एम ए, तो इक्कीस ई एम ए के ऊपर अगर आठ ई एम ए की लाइन है बाई के लिए, बाइंग कंडीशन समझ लीजिए, अगर ऐसा ऐसी कंडीशन है और आपका सुपर ट्रेंड बाय सिग्नल दे रहा है, उसके बाद जैसे ही आपको ये वाली लाइन, ये वाली कंडीशन मिलती है, वहाँ पर आपको बाय कर लेना है, ठीक है। कॉल की पोजीशन बनानी है। टारगेट और एसएल अभी बताते हैं, पहले आप कंसेप्ट समझ लीजिए, कंसेप्ट आपको समझ में आना चाहिए, समझ गए, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, सुपर ट्रेंड आपको बाय सिग्नल देगा, ठीक है। उसके बाद आपकी जो आठ ई एम ए की लाइन है, ये जो ई एम ए सेट किया है, येलो कलर की लाइन है, येलो वाली लाइन आपकी ब्लैक लाइन से ऊपर होनी चाहिए, ठीक है, तब आपको बाय की पोजीशन बनानी है। चलिए इतना आप समझ गए। उसके बाद थोड़ा सा आपको बैक करके दिखा देता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर आप एंट्री लेते हैं और ये, ये इस वाली कैंडल पर आपके ये बाय सिग्नल मिल रहा है। मान लीजिए यहाँ पर आपकी एंट्री बनती है तो आप देख रहे हैं यहाँ पर प्रॉफिट आपको मिला है, ठीक है। टारगेट इसमें आपको बड़े-बड़े मिलेंगे, अभी दिखाता हूँ आपको अच्छे से ध्यान से समझते चलिए।
ठीक है, एक एक चीज़ आपको सारी चीज़ें बताऊंगा इस वीडियो में, ध्यान से देखते रहो। देखो क्या करना होता है, उसके बाद आ, सेल वाली कंडीशन भी समझ लीजिए, फिर आपको दिखाते हैं। सेल कंडीशन यहाँ पर बनी हुई है, सुपर ट्रेंड आपको सेल करने के लिए बोलेगा, ठीक है, सुपर ट्रेंड सेल करने के लिए बोलेगा। उसके बाद जो ये आठ ई एम ए की लाइन है वो ब्लैक लाइन से नीचे होनी चाहिए। इसी कंडीशन में आपको सेल की पोजीशन यानी पुट की पोजीशन आपको बनानी है, सेल करना है, ठीक है। पी अगर आप बाइंग करना चाहते हैं, पुट की पोजीशन बनाते हैं, तो आपको ये कंडीशन ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या करना होता है, यहाँ पर थोड़ा सा बैक आते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर सेल की पोजीशन बनाते हैं आप तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर सेल सिग्नल मिला है और ये लाइन नीचे है, तो यहाँ पर पोजीशन बनाएंगे और यहाँ तक हम प्रॉफिट बुक करते हैं। अब देखिए, देखो कितना आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, ये आपको दिख रहा है, लेकिन ये दो ढाई सौ पॉइंट का मूव है, यहाँ से यहाँ से लेकर ये यहाँ तक दो ढाई सौ पॉइंट का मूव आप कैप्चर कर पाएंगे बड़े आराम से। देखो उसके बाद यहाँ पर देखते हैं और बैक टेस्ट आप करना चाहें, देखो बैक टेस्ट आप जितना करना चाहें कर सकते हैं, उसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन सबसे ज़रूरी है टारगेट और एसएल, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बाइंग सिग्नल मिला और ये लाइन येलो लाइन नीचे है, तो यहाँ हमें बाय नहीं करना है। देखो आ गया ना ट्रैप जोन। अब सिर्फ आप एक ही इंडिकेटर अगर यूज़ करते तो यहाँ ट्रैप हो जाते, लेकिन यहाँ पर ये लाइन नीचे है, यहाँ बाय नहीं करेंगे, यहाँ पर हम बाय करेंगे यहाँ पर, और यहाँ से फिर हम यहाँ तक का प्रॉफिट या फिर यहाँ तक का प्रॉफिट बुक करेंगे और देखिए बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको इसमें मिलेगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना होता है, उसके बाद आप यहाँ पर बैक करता हूँ थोड़ा सा, आपको समझाता हूँ और चीज़ों को। देखो सारी कंडीशन आप समझ गए। उसके बाद देखो क्या करना है, यहाँ पर सेल सिग्नल आप कंडीशन समझ गए। अब एक रूल और लिख लीजिए बस, और कुछ नहीं करना आपको, सिंपल रूल लिखिए। रूल ये है कि जैसे मान लीजिए आपको टारगेट एस अपना एसएल कहाँ रखना है वो बता देता हूँ, ठीक है। एसएल आपको लास्ट जो स्विंग पॉइंट होगा, जो सपोर्ट होगा वहाँ पर, यहाँ पर कोई मिल जाए कंडीशन बाय करने वाली, फिर आपको बताते हैं कहाँ पर रखना है, ठीक है। ये लीजिए, मान लीजिए यहाँ पर आप बाय कर रहे हैं, यहाँ पर आप बाय करेंगे तो ये वाला हिस्सा देखो, यहाँ पर तो बाइंग बन रही नहीं, यहाँ पर बन रही है, ये वाला हिस्सा आपका बाइंग का है, तो ये आपका एसएल हो जाएगा या फिर एसएल आपका ये हो जाएगा, ठीक है। जो भी लास्ट सपोर्ट होगा वो आपका एसएल हो जाएगा। एग्जिट कहाँ पर करना है, एग्जिट आप दो ढाई सौ पॉइंट बुक करके भी कर सकते हैं, या नेक्स्ट जब तक आपको सुपर ट्रेंड सेल सिग्नल ना दे दे तब तक आप होल्ड कर सकते हैं, तब तक आप प्रॉफिट का एंजॉय कर सकते हैं, प्रॉफिट आपको मिलता रहेगा। ट्रेलिंग एसएल का यूज़ ज़रूर करना है, ट्रेलिंग एसएल के बिना मत करिएगा, ठीक है। आपको दिखाता हूँ यहाँ पर एक अच्छा प्रॉफिट आप जनरेट कर पाएंगे। थोड़ा सा इसको माइनस करता हूँ ताकि आप समझ पाएँ चीज़ों को। देखो यहाँ पर मान लीजिए एंट्री ली आपने, ठीक है, यहाँ पर आपने एंट्री ली, ये सेल सिग्नल मिला, ये लाइन नीचे है तो यहाँ पर आपने एंट्री ले ली, यहाँ से आप यहाँ तक आए और ये जैसे ही बाय सिग्नल मिला यहाँ पर आप एग्जिट कर जाएंगे।
यानी अगर आपने पुट की पोजीशन बनाई है तो पुट की पोजीशन में जब तक आपको बाय सिग्नल नहीं मिलता तब तक आप बने रह सकते हैं, और अगर बाय की पोजीशन यहाँ कॉल की पोजीशन बनाई है और जब तक सेल सिग्नल नहीं मिलता तब तक आप बने रह सकते हैं, आप अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगे। उम्मीद है वीडियो आपको समझ आ गई होगी। कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।